तो ये है हमारा प्यारा भारत। आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज इस लेक्चर में ना हम लोग बात करने वाले हैं कोणार्क मंदिर पे आधारित एक ऐतिहासिक नाटक jagdish Chandra madhur की कोणार्क। तो ये रहा कोणार्क का मैप और चलिए स्टार्ट करते हैं कोणार्क नाटक पर एक विस्तृत चर्चा। तो आइए शुरू करते हैं कोणार्क नाटक पर एक चर्चा। फ्रेंड्स, यदि आप कोणार्क नाटक को पढ़ना चाहते हो तो आपको कोणार्क नाटक पढ़ने से पहले आपको कोणार्क मंदिर के बारे में जान लेना बेहद जरूरी है। तो चलिए हम लोग कुछ हल्की फुल्की नजर डाल लेते हैं कोणार्क मंदिर पर। देखो, ये जो कोणार्क मंदिर है ना, वो ओडिशा में है, जो 12 एकड़ में फैला है। ये मंदिर 12 साल में बनाया गया, जिसमें 1200 मजदूरों का बेजोड़ मेहनत है, जिसमें रथ के 12 पहिए लगे हैं, जो 4 पहर के 12 घंटों का समय बताता है। देखो फ्रेंड्स, ये जो मंद, ये जो मंदिर है कोणार्क, वो 1238 में बनाना शुरू हुआ और 1250 में खत्म हो गया। तो देखो इसकी अवधि भी क्या है, 38 से 50 की 12। तो आपको इसमें एक अंक मिलेगा 12, जो बेहद महत्वपूर्ण है। क्या पता इसका रहस्य क्या है कि आखिर इसमें 12 का रहस्य क्या है, क्यों आखिर 12 ही अंक इसमें क्यों चुना गया, सब कुछ 12 में ही हो, ये क्यों है। तो देखो, ये जो हमारा कोणार्क मंदिर है उड़ीसा का, इसे यूनेस्को विश्व धरोहर में शामिल किया गया। ये बहुत बड़ी बात है। भारत का ये जो आपका कोणार्क है, इसे यूनेस्को विश्व धरोहर में शामिल किया गया है। तो जब आप कोणार्क देखोगे, वैसे एक बार तो सबको जाके देखनी चाहिए, इतना, इतना बड़ा ये कुड़िया आर्किटेक्चर का ये नमूना है, बेजोड़ नमूना है। तो जब आप कोणार्क मंदिर को देखोगे ना, तो आपके दिमाग में एक बात आएगी, यार आखिर इतना खर्चा कैसे हुआ होगा। हाँ, तो मैं आपको बता दूं, अभी आंकड़े के हिसाब से इसमें लगा गया, आंकड़े के हिसाब से अनुमान लगाया गया कि उस टाइम 12 साल में 45 करोड़ रुपए खर्च हुए होंगे। उस टाइम 45 करोड़ रुपए खर्च, खर्च हुए होंगे। तो देखो हुआ क्या कि इस मंदिर में ना तीन मूर्तियां हैं, एक प्रभात, एक मध्यान्ह और एक ओपसो। जो 1900, देखो अब ये फिर जब ब्रिटिश शासन यहाँ पे आए तो उन्होंने क्या करा कि 1903 में, आप लिख लो, 1903 में ब्रिटिश सरकार ने इसे बंद कर दिया। तो भैया इसे बंद करने का कारण क्या था? तो देखो कोणार्क मंदिर के ऊपर सबसे ऊपर में एक लगभग 48 टन का चुंबक लगा हुआ था। तो भाई ये चुंबक क्यों लगा हुआ था? ये जो चुंबक है ना, तो उसमें सीमेंट का यूज नहीं किया गया था मंदिर को बनाने, उसमें लोहे के धातुओं को मिलाकर के कसा गया था उनकी पत्ती को। तो यदि देखो, यदि पत्तियों को अच्छी रखना है, टाइट रखना है, तो आपको चुंबक, अब चुंबक ही तो लोहा धातु को आकर्षण, आकर्षित करता है ना, तो इसलिए सबसे ऊपर उतना भारी भरकम चुंबक लगाया गया कि ये मंदिर के सारे जो पत्थर हैं जिनको लोहे की धातुओं से कसा गया वो एक एकदम टाइट रहे, अपनी ओर अपनी ओर आकर्षित रहे। तो हुआ क्या कि इतना भारी भरकम यदि आप चुंबक लगाओगे, वो भी समुद्र के किनारे, तो बगल में जितने भी समुद्र यात्री जो अपने नाव पर जाएँगे, तो भैया नाव में कैंपस होता है, कैंपास होता है, तो भैया होता क्या था, वो जो दिशा सूचक यंत्र होता था, तो ये चुंबक के कारण इसकी, इसका ये जो अट्रैक्शन पावर के कारण, इसकी आकर्षण शक्ति के कारण वो कैंपस खराब हो जाता था और नाव डूब जाया करते थे। और यहाँ तक कि कभी-कभी कितने नाव भटक के किधर चले जाया करते थे जिसका कोई पता नहीं होता था। इसलिए ब्रिटिश सरकार ने क्या करा कि इसे 1903 में उन्होंने इस चुंबक को भी ले गए लंदन, और क्या करा कि इस मंदिर को बंद कर दिया, रेत से भरवा दिया। तो अभी ये मंदिर फिलहाल चालू है, इसमें और भी काम बाकी हैं जो अभी हो रहा है। तो इसमें जो पत्थर लगा ना फ्रेंड्स, वो आपके भुवनेश्वरी, खंडागिरी और उदयगिरी से पत्थर यहाँ से लाया गया था। इतने जो नकाशी वाले पत्थर हैं, इतने बेशकीमती पत्थर हैं, वो तीन जगह से लाए गए थे। इसमें आपको छह, इसमें आप वहां पर अगर यदि आप जाओगे कोणार्क मंदिर देखने, तो इसमें जो छह नंबर का चक्र है ना, उसमें बीस रुपए के नोट लगा है। अभी जो बीस रुपए के नोट में आपको जो मिलता है पुराने वाले में, जो छाप आपको मिलती है, वो आपको छह नंबर चक्र में मिलेगा। तो देखो आखिर क्या है राज, आखिर कैसे ये सब हो गया कोणार्क। अब ये सब तो आपने देखा कि ये कोरिया आर्किटेक्चर है, लेकिन आपको एक बात बता दूं कि कोणार्क मंदिर कामुकता को भी एक नई परिभाषा देता है। कोणार्क मंदिर हर तरह से भारत की संस्कृति को दिखाने का प्रयत्न करता है। तो चलिए अब हम देखते हैं कोणार्क नाटक की ओर, जो jagdish Chandra mathur द्वारा रचित है। और फ्रेंड्स, हम लोग जानेंगे कि कोणार्क मंदिर पे आधारित जो कोणार्क नाटक है वो किस तरह का है, उसका स्वरूप कैसा है, ये नाटक किस लिए रचा गया, इसका शीर्षक क्या है, इसका शीर्षक ये क्यों रखा गया, इसका कथोपकथन क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, इसकी विशेषता क्या है। तो हम लोग आज इस पर एक चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो कोणार्क नाटक जो एक आलोच्य नाटक भी है, तो भैया हमारे जो jagdish Chandra mathur जी है ना, उनको श्रेष्ठ नाटककारों की श्रेणी में प्रथम स्थान दिया गया है, यानी कि प्रमुख स्थान दिया गया है। तो इस नाटक में कथोपकथन, तो भैया अभी हम लोग इसके कथोपकथन को जानेंगे। तो इस नाटक में कथोपकथन की संयोजना बहुत स्वाभाविक एवं सुनियोजित है। इस नाटक के कथोपकथन, कथोपकथन जिन्हें संवाद भी कहा जाता है, आप संवाद मतलब समझ रहे हो, जिन्हें संवाद भी कहा जाता है, मतलब एक तरफ से ये बोलेगा और दूसरी तरफ से वो बोलेगा, तो वो संवाद हुआ। तो देखो इसके पात्रों के चरित्र चित्रण एवं उनके मनोभावों और अवसरों पर बोलचाल की शैली में तथा पात्रों की मनस्थिति एवं परिस्थिति का जो प्रतिनिधित्व करने वाले हैं, तो आपको इसमें पता लगेगा कि ये jagdish Chandra madhur ने जिस तरह से इनके पात्रों की रचना की है, जिस तरह से इस नाटक की रचना की है, वो अपने आप में अद्भुत है। तो रचनाकार ने, jagdish Chandra madhur जी ने परिवेशगत स्थिति और पात्रों की मनस्थिति के अनुकूल संवादों को अलग-अलग मिजाज और तेवर प्रदान किया है। और नाटक की सबसे खास बात यही होती है फ्रेंड्स, नाटक की सबसे खास बात यही होती है कि उसमें संवाद किस तरह से किए गए हैं और हर एक, हर एक चरित्र, चरित्र में किस तरह का मिजाज है, किस तरह का तेवर है। तो यहाँ यह बात आपको विशेष उल्लेखनीय है कि रचनाकार की दृष्टि लिखित शब्द की अपेक्षा उच्चरित शब्द, मतलब जो लिखा गया है उससे ज्यादा जो शब्द हम बोलेंगे, जो ध्वनि के जादू से अपेक्षित प्रभाव उत्पन्न करने में अधिक रही है। मतलब जो शब्द लिखा है उससे ज्यादा मायने यहां पे रखता है कि आप उस शब्द को उच्चारण कैसे करते हो, उसका, उसका उच्चारण आप कैसे करते हो। तो इस नाटक के कथोपकथन में सरसता के साथ-साथ ओज और करुण मार्मिकता भी सहजता से अनुभव की जा सकती है। इस नाटक में वाकई में जो आपको करुण, मार्मिकता, सरसता आपको देखने को मिलेगी वो वाकई में बेजोड़ है। तो भैया ये मैं आपको बात ऐसे नहीं बोल रहा, आप, आप अपने से भी देख सकते हैं। तो इसके, अ, संबंध में मेरे दिमाग में एक वाक्य आता है, एक संवाद है इस नाटक में, तो मैं आपको बताता हूं कि इसमें, अ, जो चरित्र थे, अ, पात्र थे राजीव, विशु, धर्मपद, फिर उसके बाद तो मैं आपको सौम्य है। तो भैया राजीव क्या कहते हैं इसके बारे में कि आचार्य यही वह युवक है धर्मपद। फिर विशु कहते हैं तुम <laughs> धर्मपद प्रणाम करता है, सुना है तुम आशु शिल्पी हो, इतनी छोटी आयु में तुम्हें किस गुरु ने दीक्षा दी? तब धर्मपद कहते हैं किसी ने नहीं आचार्य, मैं शिल्पी बना क्योंकि मुझे जीवित रहना था। तब वि-, उसके बाद फिर विशु कहते हैं कला तुम्हारा जीवन है, यही ना?
फिर तब धर्मपद कहते हैं, जीवन भी है और जीवन यापन का साधन भी। तो उसके बाद फिर विशु कहते हैं, वह सारे जीवन का प्रतिबिंब है। देखो हमारे कोणार्क देवालय को, आँख भर कर देखो, यह मंदिर नहीं सारे जीवन की गति का रूपक है। हमने जो मूर्तियाँ इसके स्तंभों, इसके उपपीठ और अधिस्थान में अंकित की है, उन्हें ध्यान से देखो। देखते हो, देखते हो, उनमें मनुष्य के सारे कर्म हैं, उनकी सारी वासनाएँ, मनोरंजन, मुद्राएँ चित्रित हैं। यही तो जीवन है। तो भैया ये जो नाटक है वो कोणार्क मंदिर पे आधारित है, और ये जो कोणार्क पूरा मंदिर है ना, इसमें आपको मानव की मनस्थिति, मानव की वासनाएँ, मानव का मनोरंजन, मानव की मुद्राएँ किस प्रकार, मतलब संस्कृति और सभ्यता उस टाइम की क्या थी, वही आपको पूरा मंदिर में मिलेगा। और वही उस बात की व्याख्या जो मंदिर पूरा नहीं हो पाया, कैसे टूट गया और कैसे टूटा हुआ था, इसकी व्याख्या, इसकी एक काल्पनिक घटना तैयार किया jagdish Chandra mathur जी ने अपने नाटक कोणार्क में। फिर इसके बाद अगली अगली पीढ़ी में, अगली कड़ी में धर्मपद क्या कहते हैं, क्षमा करें आचार्य, श्रृंगार मूर्तियों को देखते देखते मैं अधा गया हूँ। <laughs> तब सौम्य कहते हैं, अभी से <laughs> युवक किसी रमणी के सामने यह बात ना कह देना, नहीं तो तुम्हें अविवाहित रहना पड़ेगा। देखो, आप कोणार्क मंदिर जाओगे तो वहाँ पर आपको एक से एक तस्वीरें मिलेंगी युवतियाँ की, युवक की। तो तो इसी बात पर धर्म कह रहे हैं, धर्मपद कह रहे हैं कि क्षमा करें आचार्य, श्रृंगार मूर्तियों को देखते देखते मैं अधा गया हूँ। तब सौम्य कहते हैं, अभी से <laughs> युवक किसी रमणी के सामने यह बात ना कहना। रमणी मतलब औरत जो सुंदर हो, किसी सुंदर स्त्री के सामने यह बात मत कह देना, नहीं तो तुम्हें अविवाहित रहना पड़ेगा। तब विशु कहते हैं, गंभीर होकर कहते हैं, हम्म, तो तुम उन लोगों में हो जो इन प्रणय मूर्तियों में अश्लीलता देखते हैं, जीवन का आदि और उत्कर्ष नहीं। तो देखो, अब ये तो बात सही बोला इन्होंने। अभी भी आप कोई भी फोटो देख लो तो वो फोटो को भैया आप काम शास्त्र पढ़ लो, तो काम, काम शास्त्र अभी के, अभी लोग काम शास्त्र को क्यों खराब मानते हैं, क्योंकि वो इन्हें काम शास्त्र को पोर्नोग्राफी के रूप में देखते हैं, जबकि ये इसमें काम शास्त्र में कोई पोर्नोग्राफी नहीं है। वो काम शास्त्र की रचना हुई एक सामान्य तौर पर, जैसे हमारे हाथ हैं, जैसे हमारे श-, जैसे हमारा शर है, तो उसी तरह से हमारे शरीर के अंगों का उसमें विश्लेषण मिलता है। तो वो पोर्नोग्राफी नहीं है, वो भी एक, अ, उसको बोल सकते हैं कि एक पुस्तक है, एक शास्त्र है। तब धर्मपद कहते हैं इस बात पर, जीवन के आदि और उत्कर्ष के बीच एक और सीढ़ी है, जीवन का पुरुषार्थ। अपराध क्षमा हो आचार्य, आपकी कला उस पुरुषार्थ को मूल भूल गई है। जब भी मैं इन मूर्तियों में बंधे रसिक जोड़ों को देखता हूँ, रसिक जोड़ों मतलब क्या?
कि स्त्री और युवक का संबंध। आप वहाँ पर इस तरह की आपको मूर्ति देखने को मिल जाती है। तब धर्मपद कहते हैं, जब मैं इन मूर्तियों में बंधे रसिक जोड़ों को देखता हूँ तो मुझे याद आती है पसीने में नहाते हुए किसान की, कोसों तक धारा में विरुद्ध नौका को खेने वाले मल्लाह की, दिन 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 भर कुल्हाड़ी लेकर खटने वाले लकड़हारे की। इनके बिना जीवन अधूरा है आचार्य। कोणार्क के संवादों में संक्षिप्तता और गतिशीलता है। यह गतिशीलता इतनी तेवर है कि यह जीवंत होकर औत्सुक्य की सृष्टि करने में पूर्ण सक्षम हो जाती है। तब इस बात को सुनते हैं चालुक्य, और चालुक्य क्या कहते हैं? <laughs> कपाट तोड़ दो। कपाट तोड़ दो मतलब क्या? जो मंदिर के ऊपर बना हुआ था वही टूटा हुआ था। तो सौम्य कहते हैं, तब सौम्य कहते हैं, ठहरिए, थोड़े उच्च स्वर में ठहरिए, विशु विशु कपाट खोल दो। तब विशु कहते हैं, सोमू मैं कपाट नहीं खोल सकता। तब सौम्य कहते हैं, तुम कहाँ हो विशु? फिर विशु कहते हैं, ऊपर बहुत ऊपर चुंबक के पास पत्थर पर चोट मारो, वहीं से टूटेगा। तब सौम्य कहते हैं, विशु तुम चुंबक तोड़ रहे हो? तो भैया यह आपने अभी क्या देखा? ये सारे संवाद। तो मैंने क्या कहा था संवाद के पहले कि इसमें आपको सरसता देखने को मिलेगी, सहजता देखने को मिलेगी। तो यही जो संवाद है इसमें आप देख सकते हो क्या इसकी रंगमंचिता होगी, क्या इसमें चरित्र, पात्रों के चरित्र किस तरह से रचे गए हैं। तो ये तो बात थी इसके कथोपकथन की। तो अब हम लोग आते हैं कोणार्क में भाषा शैली तथा इसका संकलन त्रय। तो भैया कोणार्क नाटक में किस तरह का भाषा का प्रयोग हुआ है? हाँ, तो कोणार्क नाटक, इस नाटक में पात्रों के कथोपकथन में प्रयुक्त की गई भाषा पात्रों के चरित्र के सर्वथा अनुकूल है। मतलब कोणार्क नाटक में जो भाषा लाई गई है, जो शब्द लाए गए हैं, वो कोणार्क नाटक में स्थित पात्रों के हिसाब से हैं। इस नाटक की भाषा देखो भाई क्या है कि इस नाटक की भाषा कहीं काव्यात्मक आपको मिलेगी तो कहीं नाटकीयता से आपको मिलेगा। तो इस नाटक में भाषा के विविध रूप, मतलब अलग-अलग रूप, रंग परिलक्षित, मतलब रंग आते हैं इस, तो आपको कोणार्क नाटक में अलग-अलग भाषा आपको सुनने के मिलेगी, अलग-अलग रंग इसके परिलक्षित होते हैं। तो यही कारण है ना, अब इस, यदि इस नाटक में इस तरह के गुण हैं तो यही कारण है ना कि रचनाकार ने शब्दों की अभिव्यक्ति और अभिनेता की मुख मुद्रा के संयोग से अपनी व्यंजनात्मक नाट्य भाषा को प्रयुक्त किया है।
भाई देखो क्या बोल क्या रहा है कि रचनाकार jagdish Chandra madhur जी ने एक कल्पना की कि आखिर पात्र इस तरह के हैं, हमने इस तरह के शब्द डाले हैं तो वो किस तरह से इसे बोलेंगे, किस तरह से इसे उच्चारण करें। तो इसलिए मैंने शुरू से कह दिया था कि इस नाटक में लिखित से ज्यादा उच्चारण शक्ति पर बल दिया गया है, ठीक है। तो इस नाटक, इसी मतलब इस नाटक में जो कोणार्क नाटक है, इस इसी कारण यह भाषा पात्रों की अलग-अलग मानसिकता और उनके तेवर को व्यक्त करने में समर्थ हुई है। यहां तक कि जब कोणार्क नाट्याचार्य सौम्य श्रीदत्त बात करता है, मतलब इस नाटक का आचार्य कौन है? सौम्य। तो जब कोणार्क का नाट्याचार्य मतलब नाटक का आचार्य सौम्य श्रीदत्त बात करता है तो उस समय संस्कृति के तत्, उस समय संस्कृत के तत्सम, माफ करिएगा संस्कृत के तत्सम, उस समय संस्कृत के तत्सम और तद्भव शब्दों की बाढ़ सी आ गई थी। देखो मैं आपको बताता हूं कि संस्कृत के तत्सम और तद्भव शब्द क्या है। आप बोलो श्रृंगार, ठीक है, तो एक श्रृंगार लिखाता है श्र वाला, तो एक श्रृंगार हो गया तत्सम का और एक श्रृंगार आता है स का तालम श का, ठीक है। तो तालम श जो लिखाता है श्रृंगार ना, वो आपका तद्भव हो गया जो हिंदी में आ गया, और तत्सम जो संस्कृत उसका मूल रूप है। तो उस समय संस्कृत के तत्सम और तद्भव रूपों की बाढ़ सी आ गई थी, मतलब इस भाषा में आपको तद्भव और तत्सम की बहुत ज्यादा आपको व्याख्या मिलेगी। और जब विशु बात करता है तो उसके कथन में प्रयुक्त शब्द, मतलब उसके बात में जो शब्द आया है, जीवन की सच्चाई को अभिव्यक्त से प्रतीत होता है। वो कहता है, तो इसके बारे में कुछ वाक्य बोलना चाहता हूं। सौम्य क्या कहते हैं इसकी भाषा शैली के बारे में, ये बात बताई गई है, ठीक है। तो सौम्य कहते हैं, सौम्य कुछ सोच रहे हैं, कुछ सोच कर कहते हैं, वियोग के बादल पर सूर्य के किरणें बिखरी और कला का सतरंगी इंद्रधनुष सारे उत्कल पर छा गया। कैसी विडंबना है विशु कि तुम्हारी टूटी हुई रागनी का विषाद ही तुम्हारी चमकता चमत्कार पूर्ण कला का वैभव बना। इसके बाद विशु कहते हैं, सोमू, भव्य मंदिर को बनाने वाले मेरे ये हाथ शारिका और उसकी संतान के लिए एक झोपड़ी भी बना सके। तो इसी तरह आपको जो अभी दो संवाद मिले, तो इसी तरह चालुक्य की भाषा में भी आपको इस तरह के व्यंजनात्मक बात मिलेंगे।
तो ये जो नरसिंह देव की भाषा में शालीनता, विशु की भाषा में आत्मचिंतन, तो धर्मपद की भाषा में आप लिख लिया करो कि नरसिंह देव की भाषा में शालीनता मिलेगी, विशु की भाषा में आपको आत्मचिंतन है, तो धर्मपद की भाषा में व्यवस्था के प्रति आत्मविवा-, आत्मविश्वास और सूझबूझ से भरा विद्रोह आपको मिलेगा। तो भैया सभी पात्रों की अपनी अपनी एक अलग भाषा है, इसीलिए ना इसकी भाषा शैली और संकलन तरह की हम लोग बात कर रहे हैं। सभी पात्रों की अपनी अलग अलग भाषा है। तो भाषा के धरातल पर jagdish Chandra mathur ने कोणार्क के कथानक में विशु, सारिका, धर्मपद, नरसिंह देव, स्वराज चालुक्य और शिल्पियों कारीगरों के संबंधों को बहुत कुशलता से निरूपित किया है। नाट्य रचना में प्रयुक्त शैली आधुनिकता से प्रेरित तथा रंगमंच के अनुकूल है। तो भाई ये जो नाटक है ना, वो मूल रूप से तीन अंकों में है। तो इस नाटक का ये जो प्रथम और दो अंक है वो कोणार्क मंदिर में स्थित विशु के कक्ष में घटित होता है, जबकि अंतिम अंक कोणार्क मंदिर के गर्भगृह से सटे हुए स्थान पर। स्थान, समय और घटनाओं को उभारने और उनके बीच उचित सामंजस्य करने के लिए रचनाकार ने प्रत्येक अंक में पर्याप्त रंगमंचीय निर्देश दिए हैं। तो नाटक का कथानक उड़ीसा राज्य में जगन्नाथपुरी, देखो भैया ये आपको मैं बता रहा हूं मैं कि नाटक उड़ीसा राज्य, ये जो, अ, मंदिर है वो उड़ीसा राज्य के जगन्नाथपुरी के निकट निर्माता, निर्माता कोणार्क मंदिर में घटित होता है। समय ईस्वी सन 1260 के आसपास का है और घटनाएं मंदिर के निर्माण काल की है। भैया तो इन सबके बीच जो संकलन, जिन्हें अन्वयंत्रित त्रय भी कहा जाता है, इनका जो समन्वय रचनाकार ने डाला है वो अपने आप में बेजोड़ है। तो ये तो था इसका कथोपकथन, इसकी भाषा शैली भी बात कर रहे थे हम लोग। तो अब बात करते हैं हम लोग कोणार्क नाटक के उद्देश्य क्या, कि आखिर इसका उद्देश्य क्या है, क्योंकि हर नाटक का कोई ना कोई उद्देश्य होता ही है। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये चैनल अच्छा लगता है, ये आपको, आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा, तो आप मेरे चैनल को लाइक कर दिया कीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल वाले घंटे को हिट कर दीजिए। इससे ये होगा कि मैं जितने भी वीडियोस डालूंगा वो सबसे पहले आपके पास पहुंचेंगे और आप तुरंत इसका फायदा उठाएंगे। तो चलिए बात करते हैं कोणार्क के उद्देश्य का।
तो कोणार्क एक उद्देश्यपूर्ण नाटक है, ठीक है। कोणार्क क्या है? एक उद्देश्यपूर्ण नाटक है जिसमें jagdish Chandra माथुर ने इतिहास, संस्कृति और समकालीनता को मिलाकर समय की सीमाहीनता की धारणा और मानवीय सत्य की आस्था को बतलाया है। कि मतलब मानवीय सत्य की आस्था क्या, आपको बताया था ना कि कोणार्क मंदिर में किस तरह की नक्काशी की गई है, संस्कृति, उनकी संस्कृति और सभ्यता को वहां दिखाया गया है। तो यही बात यहाँ आगे यहाँ पर कि मानवीय सत्य की आस्था को परिपुष्टित किया गया है। तो इस नाटक में ना घटनाओं और नाटकीयता के बीच रचनाकार ने महाशिल्पी विशु की चिंता और धर्मपद की सूझबूझ को साहस का जो अद्भुत प्रयोग किया है, वो व्यवस्था के अधिनायकवादी प्रकृति प्रवृत्ति से लड़ने और जुड़ने की प्रक्रिया में इस नाटक को एक महत्वपूर्ण रचना बना देता है। तो एक तरह से यह नाटक अंतर्मुखी और ऊर्ध्वमुखी, ठीक है, अंतर्मुखी मतलब क्या, अंदर की ओर मुड़ा हुआ, ऊर्ध्वमुखी का मतलब ऊर्ध्व मतलब क्या, मुंह की तरफ ऊपर की ओर मुड़ा हुआ। तो एक तरह से यह नाटक अंतर्मुखी और ऊर्ध्वमुखी दोनों प्रवृत्ति के प्रतिनिधित्व करता है, ठीक है। तो इस नाटक के समकालीन सर्जन मतलब उस समय 1260 में इस नाटक के समकालीन सर्जन के केंद्र में प्रणयिनी और मां के रूप में एक छायावादी नारी है, ठीक है, किंतु उसके कर्म के परिधि पुरुष द्वारा ही अंकित हुई है, ठीक है। तो इसीलिए इस कला का, इसमें आपको कला का मनोवैज्ञानिक स्रोत मिलेगा, राजा और प्रजा मिलेंगे, कला का दायित्व, सामाजिकता, सेक्स तथा नैतिकता जैसे प्रश्न बड़े ही कलात्मकता से उद्घाटित किए गए हैं इस नाटक में। भैया मैं फिर से दोहरा देता हूं कि अब, अब जब हम इसके उद्देश्य की बात कर रहे हैं तो आखिरी उद्देश्य से कौन-कौन से प्रश्न हमारे सामने आ रहे हैं। तो पात्र संरचना में औरत मर्द के पैचिस रिश्ते आपको समझ में आएंगे, राजनीति षड्यंत्र क्या होता है वो आपको पता चलेगा, कला के मनोवैज्ञानिक स्रोत क्या हैं, राजा और प्रजा, कला का दायित्व और सामाजिकता तथा सेक्स और नैतिकता जैसे प्रश्न बड़ी कलात्मकता से उद्घाटित किए गए हैं। इसीलिए इतिहास और समकालीन का यह रचनात्मक संयोग इस घटना को अन्योक्ति पद्धति का आधुनिक नाटक बना देता है। देखो ये जो नाटक है ना वो सच्चाई, सच, यथार्थवादी नाट्य लेखन परंपरा का पहला ऐतिहासिक नाटक है जिसमें विशु जैसे एक कलाकार की प्रतिशोध कथा जीवंत चित्रण हुआ है। नाटककार ने कला की भावना और उसके आत्मसम्मान और उसके प्रतिशोध को जहां एक और उभारा है, वहीं दूसरी ओर उसने राजा और प्रजा के संबंधों पर भी प्रश्न खड़े किए। हर हर कलाकार के मन में भैया इस नाटक में ना हर कलाकार के मन में दो प्रकार के मनोभावना आपको देखने को मिलेगी जो साथ साथ चलती हैं। पहला क्या कि एक वर्तमान के साथ और दूसरे अतीत के साथ। विशु वर्तमान में तो वर्तमान के साथ क्या चलता है, तो विशु क्या, क्या कहते हैं वर्तमान के संबंध में कि कोणार्क के मंदिर से जुड़ा हुआ है कि कोणार्क के मंदिर से जुड़ा हुआ है और अतीत में अपनी प्रेमिका सारिका से, ये इसका वर्तमान है, और दोनों के प्रति वह निष्ठावान है। ठीक है, तो एक यथार्थवादी शिल्पी विशु के माध्यम से jagdish Chandra mathur जी ने एक कलाकार की महत्वाकांक्षी अंतर्व्यवस्था को, मतलब उसके अंतर की बात को बहुत सम्मान के साथ इस नाटक में अभिव्यक्त किया है। तो ये तो हो गया उसका कोणार्क का उद्देश्य। हमने बात करी कथोपकथन की, भाषा शैली की, उद्देश्य की, और अब हम लोग बात करेंगे कोणार्क के रंगमंचीयता की, कि आखिर इसका रंगमंचीयता किस तरह है, इसे किस तरह से रचा जाना चाहिए मंच पर। तो देखो भैया, कोणार्क एक सफल रंगमंचीय नाटक है। तीन अंकों में ये जो नाटक है तीन अंकों में है और दो दृश्य बंधे में सारे घटनाक्रम को जिस घटना, इस ढंग से प्रस्तुत किया गया है, इस घटना में जिस पात्रों को, चरित्रों को जिस तरह से प्रस्तुत किया गया है, वह इस नाटक को रंगमंच पर जीवन बनाने के लिए पर्याप्त है। तो क्या है कि आपको यहाँ पर एक बात और मिलेगी कि यदि आप इसको लेखक की दृष्टि से देखो, ठीक है, मानो कि आप भी लेखक हो, तो ये जो नाटक, आपको ये बात बता दूँ कि ये नाटक उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित हुआ था, ठीक है, ये नाटक उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित हुआ, पर इस बीच जब jagdish Chandra mathur ने यह देखा कि इस नाटक के अभिमंचन में कुछ व्यवहारिक कठिनाइयाँ आ रही हैं, तो उन्होंने एक दशक के बाद सन 1961 में, ये इंपॉर्टेंट बात है, आप नोट कर लो, उस दशक के बाद 1961 में इसे परिवर्तित कर रंगमंच के अधिक उपयुक्त बनाया गया, माने कि इसका दो बार, एक बार इसका मॉडिफाई किया गया। सरकार ने सूत्रधार के साथ दो वाचिकाओं का उपकरण, उपकथन, उपसंहार के पात्रों को रूप देकर कथा गायन, गीत संगीत के द्वारा अतीत के इस नाट्य कथा का हमारे वर्तमान से जोड़कर देखा है। तो देखो, इस पूरे नाटक को यदि आप लेखक की दृष्टि से लेखक की दृष्टि से देखो, है ना फ्रेंड्स, तो लिखित की अपेक्षा उच्चारित शब्द ज्यादा आता है, ध्वनि के जादू से अपेक्षित प्रभाव पैदा करने पर है, संवाद में सरसता है और सारे बहुत सारी बातें आपको लेखक की दृष्टि से मिलेंगी। तो ये तो हो गया इसकी रंगमंचीयता कि इसमें सरसता है, मार्मिकता है, वेशभूषा की बात है, मन सज्जा है, पात्रों की इसमें रूप विन्यास है, पूर्ण सजग है पात्र इसमें, तो ये सब इसकी रंगमंचीयता है, ठीक है। तो अब लोग हम लोग बात करेंगे अब इसके, तो ये तो हो गया इसका विशेषता, और अब हम लोग बात करेंगे कोणार्क की आ, कुछ अन्य विशेषता के बारे में बात कर लेते हैं। अभी तो हम लोग रंगमंचीयता की बात किए, लेकिन अब हम लोग फाइनल क्या करते हैं कि इसके कुछ विशेषता, कुछ अन्य विशेषता की बात कर लेते हैं। इस नाटक की विशेषता क्या है? तो कोणार्क की कथा और उसके सभी पात्र हिंदी नाटक जगत की अपूर्ण स्थिति का चित्र उपस्थित करते हैं। मंदिर का निर्माण लगभग पूरा हो गया था, ठीक है, मंदिर का निर्माण लगभग पूरा हो गया है और केवल शिखर की प्रतिष्ठा हो पा रही है। मतलब, मतलब शिखर सबसे ऊपर, ऊपर का भाग बन रहा है। समस्या देखो, अब यहाँ पर समस्या है कि यहाँ पुराने शिल्पी और उनके अप्रतिष्ठित नए उत्तराधिकारी हैं, ठीक है। तो इस नाटक में धर्मपद जैसे पात्र की वाणी में लगता है मानो आज के युग की ध्वनि निकल रही हो। आपको वहां से भी अभी धर्मपद, जितने धर्मपद का संवाद अभी आया पिछले हमने देखा धर्मपद का संवाद, तो आपको लगा ये तो आधुनिक की बात है। तो जिसमें शताब्दियों से पीड़ित, उपेक्षित तथा मूक जनता की वेदना मुखरित हो उठी है। यहाँ साम्राज्यशाही के विरुद्ध जनता की महान शक्ति का स्वर आपको मिलेगा। तो नाटक के पहले अंक में आप देखोगे कि क्या होता है कि नाटक के पहले अंक में ज्योतिष द्वारा कोणार्क का पूरा होने के साथ ही आकाश में उड़ जाने की भविष्यवाणी और तीसरे अंक में सचमुच उसके टूट जाने में अद्भुत नाट्य विडंबना आपको मिलेगी। कैसे टूट गया इतना अच्छा नाटक, इतना अच्छा, इतना सुशोभित मंदिर। तो इसी प्रकार विशु और निर्मित सौम्य श्री की प्रतिभा के कंठाभरण पर अंकित कामदेव की मनोरमा छवि के तीसरे अंक में धर्मपद के गले से मिला आपको, ठीक है। तो देखिए अब क्या है कि ये जो नाटक है ना, वो फ्रायड के मनोविश्लेषण के अनुसार आप मनोविश आप वैसे तो आलोचना जब पढ़ेंगे तो आपको एक मनोविश्लेषण आलोचना आपको मिलेगा। तो उसमें मनोविश्लेषण आलोचना के जनक कौन है? आपके फ्रायड मिलेंगे, एडलर मिलेंगे। तो फ्रायड के अनुसार, फ्रायड के मनोविश्लेषण के अनुसार कोणार्क विश्व की काम भावना प्रेम का उदात्तीकरण है। <laughs> मतलब ये देखो, फ्रायड क्या मानते हैं कि कोई भी लेखक जब कुछ रचता है या कोई कोई भी इंसान जब कुछ रचता है तो उसके पीछे उसकी काम भावना होती है। जो जैसे कि अभी मान के चलो, ठीक है, कोई लेखक है, कोई कवि है, तो वो कविता जब रचता है, कोई लेखक कुछ बात लिखता है तो वो बात किस तरह से लिखता है? वो अपनी कुंठा को लिखता है। जो बात, जो चीज उसकी पूरी नहीं हो सकी, समाज के कारण वो दब के रह गया, वही वो अपनी शब्दों में लाता है। जब वो दब जाता है, अवचेतन मन से निकलने की कोशिश करता है, जब वो इतना वहां पर कुंठित हो जाता है, तब वो तब वो बात शब्द के जरिए पन्नों पे उतरती है और एक लेखक इसी तरह से अपनी रचना करता है। तो ये हो गया कोणार्क नाटक पर एक चर्चा। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगा, ये लेक्चर आपको अच्छा लगा, और यदि ये लेक्चर आपको अच्छा लगता है, ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगता है, तो आप लाइक जरूर कर दिया कीजिए और बगल वाले बटन को हिट कर दिया कीजिए सब्सक्राइब करके, ताकि मेरे हर वीडियो का लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपके पास पहुंचे।